नमस्कार, यूट्यूब के इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है, पिछले वीडियो में हमने नीती शत्कम के अंतरगत, सज्जन पुरुषों की विशेष्टाएं, महापुरुषों की विशेष्टाएं और साथ ही मले परवत के उधारण के द्वारा परोपकारी व्यक्ति क की विशेष्टाएं का अध्यन क्या, आज हम 22 विश्लोक से धैरी प्रशन सा पद्धति के अंतरगत धीर पुरुषों की विशेष्टाएं को पढ़ेंगे, रतनेह महापदेह तुतूशुह न देवाह न भेजिरे भीम विशेण भीतिम सुधाम विनान प्रयूह विरामं न निश्चित अर्थात विरमंती धीराह यहां धीर व्यक्तियों की विशेष्टाएं का चित्रन करते हुवे कभी भरतरी हरी कैते हैं देवाह देवता महापदेह रतनेह महापदेह महासागर के सागर के रतनेह तुतूशुह न रतनों को पाकर भी तुतूश न जब समुद्र शीर्सागर का मन्थन किया गया तब उसमें से 14 रत्नों के उत्रपति हुई थी तो महासागर से रत्नों को प्राप्त करके भी देवता देवता प्रसन नहीं हुए, संतुष्ट नहीं हुए, 14 रत्म जो निकले थे उनसे भी संतुष्ट नहीं होकर केवल वो अम्रित प्राप्ती ही चाते थे, अम्रित को ही प्राप्त करना जाते थे और जो हलाहल विश निकला उससे भी देवता लोग भैबीत नहीं हुए, सुध अम्रित के बिना उन देवताओंने विरामम न प्रयूह अविश्राम को प्राप्त नहीं किया। जब तक देवताओंने अम्रित को प्राप्त नहीं कर लिया, तब तक भे शीर सागर का मन्थन करते रहे। न निश्चित अर्थात विर्मन्ती धीराहा, धीराहा, धीर पुरुष, धैरिशाली, व्यक्ती, निश्चित अर्थात, निश्चित लक्ष को निश्चित प्रयूजन की प्राप्ती तक न विर्मन्ती नहीं रुखते हैं। यहां कभी ने धीर की ही विशिष्टता का प्रतिबादन करते हुए काया है कि धीर पुरुष जब तक अपने लक्ष को अर्जित नहीं कर लेते हैं, तब तक वे कारी करने से नहीं रोपते हैं, निरंतर प्रयास रत जाते हैं, चाहे कितनी ही बाधाय, कितने ही विग्न उपस स्चित हो जाए फिर भी वे अपने कारी को नहीं छोड़ते हैं देवताओं के द्रश्टन द्वारा इसका सुन्दर पतिपादन कभी ने किया है जिस तरह की देवताओं ने शीर्शागर के मंथन के समय जो 14 रत्न उत्पन हुए उससे भी उनको संतोष नहीं हुआ और तब त समंदर का मंथन करते रहें जब तक कि अम्रित बहार निकल कर नहीं आया अम्रित को पाकर ही वे संतुष्ट हुए ऐसे ही देरेशाली पुरुष भी जो लक्ष धार लेते हैं जिस लक्ष को पूर्ण करने का वो संकल्प कर लेते हैं उस लक्ष उद्देशिया प्रयाज़न रहते हैं महगविक काली दास ने भी धीर पुरुष की परिभाशा देते हुगे का है विकार हेतों सती विक्रियंते ये शाम्न चेत्तांसी सेव धीरा हा विकार हेतों विकार के हेतों के राग देशाती विकार के कार्णों के उपस्थित रहने पर भी जो व्यक्ति इन प्रभावित नहीं होता, विक्रित नहीं होता, काम, क्रोध, लोग, मो, आधिके, हेतु, धैने पर भी जोहिन से प्रभावित नहीं होता है, सदेव सभी परिस्तियों में समान व्यावार करता है, और सदेव अपने उद्धेश की पूर्थी के लिए प्रयासरत रहता है, उसे ही देरपुरुष कहा गया है तो यहां पौराणिक संदर्ब की वारा कभी ने देरशाली पुर्षों की विश्षिश्चता का उनकी वहवार का प्रतिबादन किया है अंतिम पंक्तिम में सामाने कथने इसलिए अर्थांसन्या सलंका यहां है अगला श्लोक है प्रारभ्य तेन खलू विग्ण भयन नीचे हा प्रारभ्य विग्ण भयता हा पिरमंती मध्या हा विग्णै हा पुनः हा पुनरपी प्रतिहन्यमाना हा प्राणधं उत्तम जनान परीद्य जन्ति यहां तीन प्रकार की श्रेणियां मनुश्य की बताई गई है, मनुश्य का उनके कारियों के आधार पर श्रेणी विभाजन किया गया है नीचेह नीच शर्णी के व्यक्ति नीच पुरुष खलू निश्चेही विग्न भयेन बाधाओं के डर से बाधाओं के भय से न प्रारभ्यते किसी कारी को प्रारंब ही नहीं करते हैं मध्याह मध्यमशनी के व्यक्ति प्रारभ्य किसी कारी को प्रारंब करके विग्न भयताहा विग्नों से बाधाओं से समस्याओं से विहत होने पर पिड़ित होने पर बादित होने पर विर्मंती रुक जाते हैं अठात कारी को बीच में ही छोड़ देते हैं उसे पोर्ण नही करते हैं विगनेह पुनह पुनह अपी प्रती हन्यमाना हा विगनेह विगनों के द्वारा बाधाओं संक्टों आपदाओं समस्याओं के द्वारा पुनह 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 बार बार अपी भी प्रती हन्यमाना प्रती हन्यमाना सताय जाने पर भी प्रतालिक के जा प्रारब्धम न परित्य जन्ती प्रारब्धम प्रारंब की हुए काजे को न परित्य जन्ती नहीं छोड़ते हैं तो इस प्रकार से व्यक्तियों के स्वभाव और उनकी कारिशेली के आधार पर महा कभी बड़तरी हरी ने उरुषों का त्रिवित शर्णी विवाजन किया है उत्तम शणिके जो व्यक्ति होते हैं वो विशिष्ट प्रकार्दे व्यक्ति होते हैं जो कभी भी अनेक समस्याओं कस्टो बाधाओं का सामना करते हुए भी जिस कारे को उन्होंने प्रारम किया है उसे पूरा करके ही दम लेते हैं पूरा करके ही छोड़ते हैं किसी भी कारे तो कर देते हैं लेकिन बाधाओं समस्याओं विगनों के आ जाने पर वे उस कारी को अधूरा छोड़ देते हैं उसे पूरा नहीं करते हैं बाधाओं से विगनों से गबरा कर या तोच साहित होकर हताश होकर वे किसी कारी को पूरा करने का साहस नहीं चूटा पाते हैं उसे बीच में चोड़ देते हैं ऐसे मद्यमशनी के व्यक्ति करेगए है और नीच या तहीं करना ही नहीं चाहते हैं, किसी कारी को प्रारम भी नहीं करते हैं, उन्हें अकर्मन्य, निश्क्री या आलसी व्यक्तियों में रखा जा सकता है, उस चर्णी में उन्हें प्रतिवादित कभी ने किया है, तो इस प्रकार व्यक्तियों कि संसार में अनेक तरह के स्वभाव के लोग होते हैं, बिने रूचिर ही लोग है, बिने बिने रूचि वाले लोग होते हैं, अनेक प्रकार प्रवड़िया विक्तियों में पाई जाती है, कुछ आलसी होते हैं, कुछ कर्मट होते हैं, और कुछ कारी करना चाहते भी हैं, लेकिन उसे पूरा भी नहीं करते हैं, तो इस आधार प्र प्रकारी की प्रोड़ती के आधारपती प्रकार के मनुष्यों को कभी ने बताया है और जो उत्तव व्यक्ति है उन्हें ही कभी ने धीर गंभीर पुरुष भी कहा है अगलाश लोगे कांत कटाक्ष विशिखा न लुननती यस्य चित्तम न निर्दहती कूप क्रिशान उतापह कर्शंती भूरी विश्यास्च न लूभ पाशाहा लोकत्रयम जयती कृच्छनम इदम सधीरह यहां भी धीर पुरुष के स्वभाव और मैवार का कभी ने वर्णन किया है धीर पुरुष काम, रोद, लोग, मो, माय, आदी से प्रभावित नहीं होता है चित्त के इन विकारों से वह विक्रित नहीं होता है, सभी अवस्थाओं में सभी दशाओं में वह सहज भाव से अपना कारी करता है कांता कटाक्ष विशिखा न लुननती यस्य यस्य अर्थात जिस धीर व्यक्ति के धीर मनुश्य के को कांता कटाक्ष विशिखा यहां रूपकलंगारे कटाक्ष रूपी बाण न लुननती नहीं वैद सकते हैं अर्थात कामीनियों के इस्त्रियों के कटाक्षों के या आखों के विबिन रश्टी पातों से जो व्यक्ति प्रभावित नहीं होते हैं इस्त्रियों के कटाक्षों भी मान जिसे नहीं बींद सकते नहीं बेज सकते चित्तमना निर्दाती कोप कृशानु तापह, कोप कृशानु तापह, क्रोध रूपी कृशानु अगनी, अगनी की तापह उश्नता, क्रोध रूपी अगनी का जो ताप है, चित्तमना निर्दाती, जिनके चित्त को नहीं जला सकता, जैसे अगनी किसी वस्तु को जला देत वैसे क्रोध व्यक्ति के चित को मन को बहस्म कर देता है जला डालता है उसे विक्रित बना देता है तो जो दीर पुरुशे वो क्रोध से भी प्रभावित नहीं होते हैं क्रोधी स्वभाव के नहीं होते हैं क्रोध जिनके वश में होता है क्रोध को जो सैमित नियंद्रित कर लोब पाशाहा, बूरी विश्याहा, च, बूरी विश्याहा, बूरी अरण अनेक, अनि सांसारिक बौतिक विश्यों के और आकरशित नहीं होते हैं, लोब लालज के और आकरशित भी नहीं होते हैं, लालसा लोब प्रिश्यों के प्रौतियों में नहीं होती हैं, सांसरिक बौतिक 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 बौति त्रिलोक को वह दीर पुरुष जीत लेता है तो कभी ने यहां पताया है कि जिस दीर पुरुष का काम, क्रोध, लोब इन पंडियंत्रन होता है इनको जो वश्मे कर लेता है अपनी इंद्रियों और मन को जो सहीं मित कर लेता है ऐसा दीर पुरुष त्रिलोक पर राज्य करत तो मनुष्ए को काम क्रोध लोग आति जो व्यक्ति के आंत्रिक्षत्रू है इस पर विजए प्राप्त करने चाहिए और models को सार्थक करना चाहिए यहां भी दी रह भीर पुरुष की कालिदास द्वारा उपत कही गई परिभाशा को हम लागू कर सकते हैं चर्दार्थ कर सकते हैं अगला श्लोखे परिभाशा ती है मनस्वी व्यक्ति मनस्वी पुरुष मनस्वी का अर्थ है द्रड संकल्पित व्यक्ति अपने कारिक को करने की प्रती द्रड संकल्पित ने किया है जो अपने कारिक को पूर्ण करता है चाहे कैसी भी परिस्तिति और सभी परिस्तितियों में सुख या दुख, सभी विप्रीत परिस्तितियों में जो समान व्यावारो राचरन करता है, उसे कभी ने मनस्वी कहा है, क्वचित प्रत्वी सैयह, मनस्वी पुरुष, क्वचित कहीं प्रत्वी सैयह, प्रत्वी पर सो होता है कभी वहां शाकाहड़ी होता है कहीं शाक यानि सब्झी खाकर अपना भरण करता है कवचेद अपीचर शाली उधन रूचिखेंच और कहीं पर शाली उधन शाली यानिकृष्ट तरह की चावज है उसकी बहात में उसकी रूचि होती है उस साली ओधन को चाल के भात को खा करवाया प्रसन्न होता है कवचित कंथाधारी है कहीं कंथाधारी कंथा तक फटे पुराने वस्त्रों को पैनने वाला धारन करने वाला होता है क्वचिद अपिच्च और कहीं देवि अंपरधरो देवि वस्त्रों को धारन करने वाला देवि सितात परे हैं या केम्ती बहु मल्य मुलिवान वस्त्रों को धारन करने वाला होता है मनस्वी कार्यार्थी कार्य की सिधी चाहने वाला मनस्वी पुरुष न गणयती दुखम जब तक प्रयोजन की सिद्धी में लगा रहता है जब तक प्रयोजन सिद्ध ना हो जाए तब तक बहार विरत नहीं होता है नहीं रोकता है चाहे उसे सुखों का सागर मिल जाए अठात दुखों के पहार चाहे प्रत्वी पर सोना पड़े या पलंग पर म्रदु सेया पर उसे सोना मिले। चाहे सबजी खा कर उसे अपना जीवन यापन करना पड़े, चाहे अच्छे उत्कृष्ट व्यंजन उसे मिले, चाहे फटे पुराने वस्त्र पैनने पड़े, चाहे बहुमुली वस्त्र धारन करने का उसे सोबागी मिले, सभी परिस्तितियों में वह समान आच्रण करता है, किसी भी ना तो सुख में वह अतिगर्वित होता है, आंकार करता है, और ना ही दुख में वह गवराता है, सभी परिस्तितियों का समान रूप से वह सामना करता है, सभी परिस्तितियों में समान रूप से वह वैभार करता है, अगला श्लोग है, निन्नन्तु नीती निपुणा यदिवा इस्तुवन्तु लक्ष्मीह समाविशतु कच्छतु वा यथेश्टम अध्येव वा मर्णम अस्तु युगान तरेवा न्यायात पथह प्रविचलंती बदम्न धीराहा यहां उदत अलंकार की कवी नियोजना की है धीर उरुष के उदत चरित्र का आच्रण का यहां कवी ने पढ़नन किया है नीती निपुणा हाँ, नीतों निपुणा हाँ, यती नीती निपुणा, नीती में कुशल, नीती कुशल, व्यहवार कुशल, लोग निन्नन्तु दिन्दा करे यदिवा, यदी निन्दा करे वा अथवा इस्तुवन्तु, अथवा इस्तूती करे, प्रशंसा करे, जिसी व्य अथ्वा इस्तु अन्तु उसकी प्रसंसा करे लक्षमी हा समाविष्टु गच्चतु वा यथेश्टम लक्षमी समाविष्टु अर्थात आये उसकी पास लक्षमी आये वा अथ्वा यथेश्टम गच्चतु यथेश्टम गच्चतु इच्छा अनुसाथ चली जाए वह द न अद्हा शानाटी हो जाए समृत हो जाए अथवा ही मरंठा इसकी म्रत्यू को प्राप्थ समय बाद आज ही प्रत्यु का वह वरन कले म्रत्यु उसे प्राप्थ हो जाए वा अत्वा युगांतर में कुछ समय बाद उसे म्रत्यु प्राप्थ हो नियायात पथः प्रविचलन्ती धीराहा पदम न धीराहा धीर पुरुष नियायात पथः नियायोचित मार्ग से पदम न प्रविचलन्ती एक गदम भी एक डग भी न प्रविचलन्ती विचलित नहीं होते हैं चाहे कैसी भी परिस्थितियां रहे, चाहे उसकी निंदा हो लोक में, चाहे लोक उसकी प्रशंसा करें, चाहे वह दरित्र हो, चाहे वह धनाड्य हो, चाहे आज ही मृत्तियों उसका वरण कर ले, अथवा युगांतर में उसकी मृत्तियों हो, बहुत समय बाद उसकी मृत्त हो सभी इस्थित्यों में सभी दशाओं में कभी भी धीर पुरुष न्यायोचित मार्ग को नहीं छोड़ते हैं सदेव न्याय संगत मार्ग से ही जीवी को पारजन करते हैं अपना जीवन यापन करते हैं जीवन में कभी भी ब्रश्टाचार, अनाचार, अत्याचार, आदि का आश्रे नहीं लते हैं नय संगत तरिके से जीवन यापन करते हुए धीर पुरुष सदेव दूसरों के लिए भी आधर्श प्रस्तुत करते हैं और दूसरों के भी प्रेर्णा श्रोद बनते हैं तो धीर पुरुषों के उद्दात्य चरित्र का उनकी विशिष्टताओं का कभी ने यहां चित्रन किया है इसलिए यहां उद्दात्तालंकार है और धीर पुरुष वास्तम में किनी भी परिस्तितियों में चाए सुग दुखादी परिस्तितिया हों विप्रीत द्दात्मक परिस्तितिया हों किसी में भी वो प्रभावित किसी से भी वो प्रभावित नहीं होते हैं बिना प्रभावित हुवे सदेव एक सा वैवार करते हैं इस प्रकार से हमने चोतरश लोग तक धीर पुर्शों की विशिष्टताओं का उनके आच्रण का और भैवार का अध्यन किया है आज बत इतना ही प्रिविध्यार्थियों इस चैनल को आप सब्क्राइब अबसे कीजिए और इस वीडियो को आप लाइक अवश्य करें इसी प्रकार के और वीडियोज भी आगे हम देखेंगे सुनेंगे बहुत तर्णिवाद